बिना उबाले बनाए समोसा बहुत ही तेज़ी से, बहुत जल्दी, बहुत instant recipe है ये और बहुत ही चटपटी बनती है। तो इस समोसे बनाने की बहुत ही आसान विधि को लेकर के आई हूँ, लेकिन उसके पहले मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना आप बिल्कुल भी ना भूलें। तो चलिए शुरू करते हैं। इसमें सबसे पहले कुकर चढ़ाएँगे और कुकर में हम ऑयल डालेंगे। ऑयल कम से कम थ्री टेबल स्पून के आसपास ऑयल होगा। आलू के हिसाब से ऑयल लेंगे। अब इसमें जब ये तेल गर्म हो जाए तब इसमें हम वन टीस्पून जीरा डालेंगे और जब जीरा थोड़ा सा हो जाए तब इसमें वन टीस्पून धनिया डालेंगे और धनिया भी जब थोड़ी सी हो जाए तब हम इसमें वन टीस्पून सौंफ डालेंगे मसाले वाली और उसके बाद ये आलू, तीन आलू कट करके लिए हुए हैं और इसको आप किसी भी शेप में काट सकते हैं, मोटे मोटे से भी काट सकते हैं और थोड़ा सा पतला भी काट सकते हैं। और उसको काटने के बाद पहले आप छील लीजिए, फिर धुल लीजिए, उसके बाद आप इसको कट करिए और उसके बाद इसको हम कुकर में डाल देंगे और फिर चलाएँगे और खूब अच्छे से मिक्स करेंगे। मिक्स हो जाएगा तब हम इसमें थोड़ा सा नमक डालेंगे, अपने टेस्ट के अनुसार नमक डालिए। नमक आप पहले थोड़ा सा कम ही डाला करिए, जिससे ज़्यादा हो जाने का डर ना रहे। तो नमक आप थोड़ा सा डालिए, उसके बाद इसमें थोड़ा सा पानी डालेंगे, बहुत ज़्यादा नहीं डालेंगे, पानी बहुत ही ज़रा सा डालेंगे कि जलने ना पाए। और उसके बाद इसको प्रेशर लगा देंगे और प्रेशर कम से कम दो से तीन विसिल आएगा, यानी फुल फ्लेम पर आप पहली विसिल आया करिए, फिर फ्लेम को लो कर दीजिए, इसमें जलने भी ना पाए और विसिल आ जाए, कम से कम दो तीन विसिल आ जाएँगी। उसके बाद आप उधर वो बन रहा है और उसको हम विसिल आने तक बनने देंगे। और इधर हमने मैदा लिया हुआ है, उसको काफ़ी अच्छे से छान लेंगे। अब आपको जितना बनाना उतना आप मैदा ले सकते हैं। और उसके बाद में इसमें थोड़ा सा नमक डालेंगे। नमक ज़्यादा नहीं डालेंगे क्योंकि आलू में भी नमक पड़ा हुआ है। और उसके बाद वन टीस्पून इसमें अजवाइन डालेंगे और वन टीस्पून जीरा डालेंगे। और उसके बाद इसको मिक्स करेंगे आपस में बहुत ही अच्छे से। और फिर इसमें बीच में स्पेस करेंगे और थोड़ा सा ऑयल डालेंगे। आप चाहे तो देसी घी भी डाल सकते हैं या रिफाइंड भी डाल सकते हैं। और उसके बाद इसको मिक्स करेंगे और हम इसको काफ़ी अच्छे से मिक्स करेंगे नहीं, जब आटे में इसको मैश करके थोड़ी देर देखेंगे, उसके बाद हाथ में लेकर के देखेंगे ये मुट्ठी बंध जाए, यानी मुट्ठी नहीं बंध रही है तो अब अब हम इसमें रिफाइंड की मात्रा थोड़ी सी और बढ़ाएँगे और इसको काफ़ी अच्छे से मिक्स करेंगे फिर से। यानी रिफाइंड हम इतना लेंगे कि ये जब बहुत ही अच्छे से मैश करके बहुत ही अच्छे से इसमें मोइन दे देंगे और फिर इसको जब हाथ में दबाएँगे तो ये मुट्ठी में ये बंध जाएगा। इतना हमें ऑयल डालना है इसमें। और उसके बाद जब ये आटा मुट्ठी से बंध जाए तब हम इसमें थोड़ा सा पानी डालेंगे। पानी की मात्रा भी बहुत थोड़ी थोड़ी डाल करके इसको गूँथेंगे, बहुत गीला नहीं करेंगे, इसलिए थोड़ा सा पानी आप डालिए और इसको मैश करिए। इस तरह से आप इसको गूँथ लीजिए बहुत ही अच्छे से।
लगातार गूँथने के बाद थोड़ा सा आप इसको दबा दबा करके भी गूँथ सकते हैं, जिससे बहुत ही क्रिस्पी जैसे ही बनता है। इसलिए जब इसका बहुत ही अच्छा चिकना सा आप डो बना लीजिए, तब इसको थोड़ी देर के लिए, दस मिनट के लिए रख दीजिए। और रखने के बाद आप कुकर को खोलिए, यानी अब आलू पक चुका है, अब विसिल निकल चुकी है। अब हमने कुकर को खोला और अब हम देखिए चला करके देख रहे हैं, यानी ये आलू बहुत ही अच्छे से हो चुका है। और अब हम इसमें कुछ मसाले ऐड करेंगे, जैसे कि इसमें वन टी स्पून धनिया पाउडर और हाफ़ टी स्पून जीरा पाउडर और थोड़ा सा इसमें हाफ़ टी स्पून गरम मसाला भी मैंने ऐड किया हुआ है। ये घर का बना गरम मसाला है, आप चाहे तो मार्केट का भी ले सकते हैं। वन टीस्पून खटाई इसमें ऐड की हुई है या हाफ़ टी स्पून चाट मसाला आप ऐड कर सकते हैं। और रोस्टेड यानी रोस्ट करके इसको थोड़ा सा भून लेते हैं लाल मिर्च को और फिर इसमें उसको थोड़ा सा मैश करके डालते हैं। और उसके बाद अब हम पहले इसको चलाएंगे, मिक्स करेंगे, बहुत ही अच्छे से मिक्स करेंगे और फ्लेम को अब हम ऑन करेंगे, यानी फ्लेम तो मैंने ऑफ़ कर दिया था। और उसके बाद जब मसाला सारा डाल लेंगे तब हम फ्लेम को ऑन करेंगे और इसको मीडियम फ्लेम करके इसको पकाएंगे और ऊपर से किसी हैवी चीज़ को मैश करेंगे आलू को, इसी मसालों के साथ अच्छे से मैश करेंगे, यानी पूरा बहुत ही अच्छे से मिक्स हो जाएगा ये आलू। देखिए बिना उबाले बहुत ही अच्छे से ये बना सकते हैं। और उसके बाद इसमें अगर आप चाहें तो आप खटाई की मात्रा या मिर्ची की मात्रा बढ़ा और घटा भी सकते हैं। जो मैंने आटा बनाया हुआ था उस आटे को छोटे छोटे से लोई लेंगे और उसको काफ़ी अच्छे से बेलेंगे और फिर पतली पतली बेल करके इसको बीच से कट कर लेंगे। और उसके बाद उसके चारों तरफ एक सलूशन यानी मैदे का मैंने थोड़ा सा उसमें पानी मिलाकर सलूशन बनाया था, उसको चारों तरफ लगा देंगे। और बीच में ये देखिए डिज़ाइन के लिए मैं आपको बता रही हूँ, थोड़ा सा इसको कट नहीं करेंगे, खाली निशान लगाएंगे नाइफ से। उसके बाद इसको पलट करके प्रेस कर देंगे और अब बीच से हम खोलेंगे, देखिए दोनों चिपक जाएंगे बहुत ही अच्छे से, क्योंकि इसमें जो सोल्यूशन लगा उससे चिपक जाएंगे और यह डिज़ाइन भी बन जाएगी, यानी समोसे का बहुत ही अच्छा बनाने का तरीका ये। और उसके बाद अब हम इसमें जो आलू था उसको हम इसमें फिल कर देंगे और फिर उसको प्रेस करके दबा देंगे। अगर बीच में खुल रहा है तो आप इसमें सोल्यूशन फिर से लगा सकते हैं। और उसके बाद अब आप देखिए कितना अच्छा samosa बन करके तैयार हो गया है। इस तरह से हम सारे भर लेंगे और भर करके एक साथ रख लेंगे, जिससे कि बनाने में कोई प्रॉब्लम ना आए। जब ये बन जाए तभी हम कढ़ाई चढ़ाएंगे।
इस तरह से आप जितना बनाना चाहें उतना बना सकते हैं। बहुत ही आसान और इंस्टेंट बनने वाला samosa ये। अब हम कढ़ाई चढ़ाएँगे, उसमें ऑयल डालेंगे और उसके बाद जब बहुत ही अच्छे से गर्म हो, यानी हल्का सा गर्म हो, तभी हम इसमें डालेंगे। इनको डाल देंगे सारे समोसे को और बहुत ज़्यादा नहीं डालेंगे वरना ये फूट जाएँगे। थोड़े समोसे आप डालिए और जब ये थोड़े से नीचे से होने लगे मीडियम फ्लेम पे पकाइएगा और जब ये होने लगे तब आप इसको पलट दीजिए। बहुत ही आसानी से पलटिएगा और इस तरह से आप पलट पलट करके दोनों तरफ बनाइए। जब ये थोड़ा सा लाल यानी बहुत ही अच्छे से हो जाए तभी आप इसको निकालिएगा, इससे बहुत ही क्रिस्पी बन जाते हैं। और फिर आप इस समोसे को इस बरसात के मौसम में गर्मा गर्म खाइए। देखिए ये बहुत ही ज़्यादा tasty और लजीज लग जाते हैं और लगते हैं और बहुत ही जल्दी बन जाते हैं। तो बस आप कुकर में आलू को बिना उबाले बना सकते हैं।